महंगाई के इस दौर में आज भी हर 3 में से 2 लोग बेटर मेडिकल फैसिलिटीज अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। आजादी के 75 साल बाद भी भारत की एक बड़ी आबादी एक दिन में केवल 200 रुपए भी खर्च कर पाने में सक्षम नहीं है। तो सोचिए अगर कभी किसी बड़ी बीमारी ने इनके घर दस्तक दे दी तो ये क्या करेंगे। छोटी मोटी बीमारी तो इंसान फिर भी झेल ले, लेकिन बड़ी बीमारी का इलाज करवाना आज के समय में जहर खाने जैसा ही है। ऊपर से health-care system की हालत से कौन वाकिफ नहीं है। 2015 में आई अक्षय कुमार की मूवी गब्बर is back तो आपने देखी ही होगी कि किस तरह इंसान के मरने के बाद भी उसके परिवार वालों को बिल्स पर बिल्स थमा दिए जाते हैं। देखा जाए तो असल में ये केवल फिल्म का एक सीन नहीं था, बल्कि एक असलियत थी। वो असलियत जिसने भारत के health-care system की रीढ़ की हड्डी खोखली कर दी है। एक सिंपल गूगल सर्च करने पर आपको ऐसे कई केसेस देखने को मिल जाएंगे जहां प्राइवेट हॉस्पिटल जबरदस्ती पेशेंट की फैमिली को डर में रखकर उनसे लाखों रुपए लूट लेते हैं। ऐसे में अपनों की जान की फिक्र में इंसान चाहे घर गिरवी रखकर पैसा लाए या जेवर गिरवी रखकर, लेकिन अपनों को बचाने के लिए वो हर एक कोशिश करता है। एक तरफ पेशेंट doctors को भगवान का रूप मानकर उनकी कही हर बात पर विश्वास कर रहा है, तो वहीं दूसरी ओर doctors, मेडिकल शॉप्स और हॉस्पिटल्स हर कोई इलाज के नाम पर पेशेंट्स को बस लूटने में लगे हुए हैं। लोगों की मजबूरी का गलत फायदा उठाकर उनसे पैसे ऐंठे जा रहे हैं। टेस्ट रिपोर्ट से लेकर सर्जरी और ऑपरेशन तक पेशेंट्स को हर एक स्टेप पर ठगा जा रहा है। पब्लिक health-care system की खस्ता हालत होने का फायदा उठाकर प्राइवेट हॉस्पिटल भी अपना मुनाफा बढ़ाने में लगे हुए हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल्स और फार्मा कंपनीज अपने फायदे के लिए सस्ती मेडिसिन को फेक मेडिसिन बताकर आपको महंगी मेडिसिन खरीदने के लिए मजबूर कर देते हैं। हालात ऐसे हो गए हैं कि इंसान चाहे मर ही क्यों ना रहा हो, पर पेशेंट को बेड तक ले जाने से पहले उसके परिवार को बिल का पर्चा सौंप दिया जाता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट इस बात को कई बार हाईलाइट भी कर चुका है कि इमरजेंसी मेडिकल केयर ना देना भी राइट टू लाइफ का वायलेशन है। अब बात पब्लिक health केयर की करें तो यहाँ की कंडीशंस के बारे में कौन नहीं जानता। यहाँ ना समय पर doctors मिलते हैं और ना ही नर्स। आपको जानकर हैरानी होगी कि पूरी दुनिया में भारत उन देशों में शामिल है जो अपने पब्लिक health केयर पर बहुत कम खर्च करते हैं। भारत अपनी जीडीपी का केवल 2% ही पब्लिक health केयर पर खर्च करता है। यही कारण है कि इन हॉस्पिटल्स को प्रॉपर फंडिंग ना मिल पाने के कारण यहाँ की हालत बद से बदतर है। पब्लिक हॉस्पिटल्स की खराब हालत के कारण ही एक मिडिल क्लास प्राइवेट हॉस्पिटल का रुख करता है, जहां जाने के बाद पेशेंट तो जरूर ठीक हो जाता है, लेकिन हॉस्पिटल्स के बिल भरते भरते परिवार वालों का दिवाला निकल जाता है। इसी कारण भारत में 55 मिलियन से भी ज्यादा लोग हर साल केवल हॉस्पिटल्स के बिल भरने के कारण गरीबी का शिकार हो जाते हैं। पब्लिक health-care system के कमजोर होने के कारण ही ऐसी तमाम परेशानियां आए दिन देश के हर नागरिक को सहनी पड़ती है और अगर ऐसा ही चलता रहा तो भारत का health-care system बहुत जल्दी कोलैप्स होने की कगार पर भी आ जाएगा। इसलिए अगर आपको भी health-care system के ट्रैप में नहीं पड़ना है तो आप भी अपनी इन सभी प्रॉब्लम्स को केवल एक health insurance पॉलिसी से सुलझा सकते हैं।
health insurance पॉलिसी न केवल आपके मेडिकल ट्रीटमेंट का पूरा खर्च कवर करेगा, बल्कि आपको फाइनेंशियली फाइन भी रखेगा। इसलिए अगर आपको health care insurance करवाना है तो आप पॉलिसी बाजार को विजिट कर सकते हैं। इनके पास पूरे 51 इंश्योरेंस पार्टनर्स है। यहाँ आप अपने हिसाब से अलग अलग इंश्योरेंस को कंपेयर करके चूज कर सकते हैं। साथ ही ये केवल 390 रुपए प्रति माह में 1 करोड़ का इंश्योरेंस भी प्रोवाइड करते हैं और इन प्लान्स पर आपको 25% तक डिस्काउंट भी मिल सकता है। पॉलिसी बाजार से आप मिनटों में अपने और अपनी फैमिली के लिए कोई भी पॉलिसी ले सकते हैं, जहां आपको एक डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर और 30 मिनट क्लेम सपोर्ट सर्विस भी मिलेगी, जिस कारण आप हॉस्पिटल बिल्स की चिंता किए बिना आराम से ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। आपके बिल्स को ये खुद सेटल कर लेंगे। ऐसे ही कमाल के फीचर्स एंड सपोर्ट की बदौलत पॉलिसी बाजार अब तक करीबन 2.64 करोड़ health insurance पॉलिसीज बेचकर इंडियंस का नंबर 1 चॉइस बन चुका है। बेहतर फीचर्स और प्रीमियम का लाभ उठाने के लिए यहाँ आप अपनी पॉलिसी एक इंश्योरर से दूसरे इंश्योरर में पोर्ट भी कर सकते हैं। साथ ही ऑफलाइन एजेंट्स और बैंक्स की इन्वॉल्वमेंट ना होने के कारण पॉलिसी बाजार में आपको सबसे अफोर्डेबल रेट्स भी मिल जाएंगे। इसके अलावा आप सेक्शन 80D के तहत अपना 75,000 तक का टैक्स भी बचा सकते हैं। भारत में बढ़ते इन्फ्लेशन रेट में अगर आपको अपनी और अपने परिवार की health और फ्यूचर को सिक्योर करना है तो policybazaar.com को एक बार जरूर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में मिल जाएगा। मेडिकल केयर की फील्ड में अभी ये हाल है कि एक मिडिल क्लास की कैटेगरी में आने वाले इंसान को अगर कभी किसी सीरियस प्रॉब्लम के चलते हॉस्पिटलाइज होना पड़ जाए तो वो हॉस्पिटल के बिल्स भरते भरते सर से लेकर पांव तक कर्ज में डूब जाएगा। आपको जानकर हैरानी होगी कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स के स्टाफ और एम्प्लॉइज को रेवेन्यू टारगेट्स दिए जाते हैं, जिन्हें पूरा करने के लिए कभी मरीजों की अननेसेसरी सर्जरी की जाती है तो कभी एक्स्ट्रा डेज उन्हें वेंटिलेटर पर रखा जाता है ताकि ज्यादा से ज्यादा का बिल बने और हॉस्पिटल्स मोटा पैसा छाप सके। छोटी से छोटी बीमारी के लिए इस्तेमाल होने वाली मेडिसिन पर भी लोगों की जेब पर कैंची चल रही है। बड़ी बड़ी फार्मा कंपनीज ने ऐसा जाल बुन रखा है जिसमें लोगों को मजबूरन महंगी दवाई लेनी पड़ती है, जबकि उनकी बीमारी का इलाज gnericmedicine से भी हो सकता है, जो कि कीमत में brandedmedicine से 85% तक सस्ती होती है। लेकिन फार्मा कंपनीज इन सस्ती मेडिसिन को मरीजों तक पहुंचने ही नहीं देती है। अपना धंधा कायम रखने के लिए ये फार्मा कंपनीज doctors और मेडिकल स्टोर्स को जेनेरिक दवाइयों की जगह उनकी ब्रांडेड दवाइयां देने के लिए ज्यादा कमीशन देती है। इस तरह doctors, मेडिकल शॉप्स और फार्मा कंपनीज की तो भरपूर कमाई होती है, पर इन सब में एक आम नागरिक का भारी नुकसान हो जाता है। एक तरफ शहरों में जहां लोगों को प्राइवेट doctors और हॉस्पिटल से महंगा इलाज करवाना पड़ रहा है, तो वहीं रूरल एरियाज में सिचुएशंस और भी ज्यादा बिगड़ी हुई है। गांव देहात में प्रोफेशनल doctors की कमी होने के कारण वहां के मरीजों की जिंदगी झोला छाप doctors के भरोसे पर ही चलती है, जिनमें से बहुतों के पास कोई मेडिकल डिग्री तो दूर 12th की मार्कशीट तक नहीं होती है, जिस कारण doctors का स्किलफुल ना होना कई बार लोगों की जान के लिए खतरा भी बन जाता है। वहीं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स गांव के आसपास गिने चुने ही होते हैं, जहां कई बार मेडिसिन एंड मेडिकल इक्विपमेंट्स की शॉर्टेज की वजह से मरीजों को टाइम से प्रॉपर इलाज भी नहीं मिल पाता और कई पेशेंट्स की मौत तक हो जाती है।
कहा जाता है doctors भगवान का रूप होते हैं, जो सही भी है, क्योंकि फीवर या हेडेक जैसी कोई छोटी प्रॉब्लम हो या फिर कैंसर और हार्ट रिलेटेड कोई बड़ी बीमारी, doctors हमारी जान की रक्षा करते हुए हमारी हर बीमारी का ट्रीटमेंट करते हैं। कितनी बार critical conditions and road accidents में पेशेंट्स को doctors की बदौलत ही जीवन दान मिलता है। लेकिन जहां एक तरफ doctors का ये भगवान वाला रूप है, तो वहीं दूसरी ओर कई doctors के काम खलनायकों वाले हैं, जिस कारण आज पेशेंट्स का doctors से ट्रस्ट डगमगाने लगा है। दरअसल ज्यादा पैसा कमाने के लालच में कई doctors ऐसे अनएथिकल काम करते हैं जिससे पेशेंट्स की जेब पर तो असर पड़ता ही है, बल्कि कभी कभी पेशेंट्स की जान पर खतरा भी बन जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर आप सिंक टेस्ट को ही देख सकते हैं, जिसमें मेडिकल लेबोरेटरी में टेस्ट कराने आए पेशेंट्स की ओरिजिनल रिपोर्ट को फेक दिया जाता है और फेक रिपोर्ट बनाई जाती है, ताकि मरीज को जिन टेस्ट एंड ट्रीटमेंट्स की जरूरत नहीं भी है वो भी उसको दिया जाए और बेवजह उससे पैसे वसूले जा सके। आपको जानकर हैरानी होगी कि कोविड के समय जब किसी को अपने अगले पल की खबर तक नहीं थी, तब भी कई doctors ऐसे नीच काम कर रहे थे जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। इस समय भी बहुत से doctors पेशेंट्स को गुमराह कर उन्हें कोविड की नेगेटिव रिपोर्ट सौंप कर अपनी जेब भर रहे थे। ये तो छोटा सा एग्जाम्पल था। इसके अलावा भी doctors द्वारा लोगों के साथ सबसे बड़ा फ्रॉड मेडिसिन को लेकर किया जाता है। दरअसल मार्केट में दो तरह की मेडिसिन अवेलेबल होती है, brandedmedicine और gnericmedicine. दोनों ही तरह की मेडिसिन में इनबिल्ट सॉल्ट और केमिकल कॉम्पोजिशन से लेकर स्ट्रेंथ तक सब कुछ सेम होता है। अगर फर्क होता है तो बस प्राइस का। जो brandedmedicine 100 रुपए की आती है, सेम वैसा ही असर करने वाली gnericmedicine सिर्फ 10 रुपए में आ जाती है। प्राइस में इतना बड़ा डिफरेंस होने के बाद भी doctors अपने पेशेंट्स को महंगी वाली brandedmedicine ही प्रिस्क्राइब करते हैं। और अगर बाय चांस कोई डॉक्टर पेशेंट को gnericmedicine लिख भी दे तो भी चांसेस कम ही है कि पेशेंट को वो सस्ती दवाई मेडिकल स्टोर पर मिल भी जाए, क्योंकि दवाई तो उसको मेडिकल स्टोर से ही लेनी है, इसलिए वहां भी उसको gnericmedicine की अनअवेलेबिलिटी या लेस इफेक्टिवनेस का बहाना देकर उसकी जगह brandedmedicine ही थमा दी जाती है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि जब मार्केट में सेम क्योर करने वाली सस्ती दवाइयां अवेलेबल है तो फिर मरीजों को महंगी दवाइयां देकर उनका खर्चा क्यों बढ़ाया जाता है। दरअसल brandedmedicine बनाने वाली फार्मा कंपनीज अपनी दवाइयों की सेल्स पर doctors और मेडिकल स्टोर्स को 30 से 40% तक का अच्छा खासा कमीशन देती है, जिस कारण लालच में आकर पेशेंट्स के नफा नुकसान की परवाह न कर हाई प्राइस वाली ब्रांडेड दवाइयों की सप्लाई ज्यादा से ज्यादा की जाती है। इसके अलावा बड़ी बड़ी फार्मा कंपनीज ने doctors और फार्मासिस्ट के थ्रू लोगों में यह अफवाह भी फैलाई हुई है कि जेनेरिक दवाइयां लेस इफेक्टिव होती है, पर सच यह है कि चाहे किसी भी तरह की मेडिसिन हो, वो मार्केट में तभी आ सकती है जब वो FDA द्वारा अप्रूव की गई हो। और इस केस में तो FDA ने खुद अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर साफ साफ लिखा है कि gnericmedicine brandedmedicine के बराबर की कारगर है। FDA के अलावा इंडियन गवर्नमेंट एंड WHO भी जेनेरिक दवाइयों का ही सुझाव देता है ताकि लोगों का इलाज कम से कम पैसों में हो सके। gnericmedicine को प्रोड्यूस एंड एक्सपोर्ट करने में भारत दुनिया का सबसे बड़ा देश है। इसके बावजूद फार्मा कंपनीज ने एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट किया है कि भारत के लोग ही सस्ती जेनेरिक दवाइयों की जगह महंगी ब्रांडेड दवाइयां लेने के लिए मजबूर है। वहीं प्राइवेट हॉस्पिटल्स में गरीब और मिडिल क्लास लोगों के लिए इलाज करवाना ही काफी बड़ा चैलेंज बन गया है। यहाँ की महंगी फीस लोगों के होश उड़ा देती है। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में मेडिकल ट्रीटमेंट कॉस्टली होने के कई कारण हैं, जैसे प्राइवेट हॉस्पिटल्स में आपको better infrastructure, good hygiene environment, well skilled doctors और एडवांस मेडिकल फैसिलिटीज जैसी चीजें मिलती है, जो आसानी से किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में देखने को नहीं मिलती। पर परेशानी तब आन पड़ती है जब कमाई के लिए यही प्राइवेट हॉस्पिटल इनोसेंट पेशेंट्स को अननेसेसरी चीजों के लिए लूटना शुरू कर देते हैं। दरअसल प्राइवेट हॉस्पिटल्स का कॉर्पोरेटाइजेशन हो जाने के कारण इनका मेन टारगेट पेशेंट की health नहीं बल्कि पैसा हो गया है। इनके अपने रेवेन्यू टारगेट्स होते हैं जिन्हें वीकली मीटिंग्स करके एनालाइज किया जाता है कि कैसे ट्रीटमेंट के नाम पर पेशेंट्स को ज्यादा से ज्यादा दिन तक बेड पर रखकर ज्यादा बिल बनाया जा सके और हॉस्पिटल के रेवेन्यू को बढ़ाया जा सके। इवन एक स्टडी के अनुसार ये माना भी गया है कि अब हॉस्पिटल्स भी अपने आप को कॉर्पोरेटाइजेशन की ओर लेकर जा रहे हैं, जिस कारण हॉस्पिटल का ज्यादा ध्यान प्रॉफिट अर्निंग की तरफ बढ़ रहा है। हालांकि हॉस्पिटल्स का ऐसा करना किसी भी मायने में जायज नहीं है। इसके अलावा हॉस्पिटल्स doctors के साथ रेफरल सिस्टम भी रखते हैं, जिसमें डॉक्टर के रेफरेंस से अगर कोई पेशेंट हॉस्पिटल में सर्जरी या ऑपरेशन के लिए एडमिट होता है तो डॉक्टर को इसका भी कमीशन दिया जाता है। ये सिस्टम ऐसा है जिसके चलते किसी डॉक्टर की अगर नीयत साफ ना हो तो वो बस कमीशन की लालच में अपने पेशेंट्स को हॉस्पिटलाइज करवाता रहे। साथ ही हॉस्पिटल के स्टाफ की भी ड्यूटी होती है कि वो हॉस्पिटल आए पेशेंट को कोई ना कोई सर्जरी या ऑपरेशन के लिए राजी करे। इसी वजह से बहुत सारे पेशेंट्स को जिन सर्जरीज और ट्रीटमेंट्स की जरूरत नहीं भी होती, उन्हें तब भी अच्छी सेहत की उम्मीद देकर ये सब कराने के लिए मनाया जाता है। इसी सिलसिले में पुणे बेस्ड एनजीओ साथी ने एक रिपोर्ट जारी की थी, जिसमें बताया गया कि किस तरह प्राइवेट हॉस्पिटल्स और वहां के doctors पेशेंट्स की इलेक्टिव सर्जरी करने की कोशिश करते हैं, यानी ऐसी सर्जरी जिसकी जरूरत पेशेंट को नहीं होती या फिर इन सर्जरीज को टाला भी जा सकता है। लेकिन हॉस्पिटल्स और doctors ऐसा नहीं करते हैं और पेशेंट्स के मन में डर बैठाकर उनकी सर्जरी कर दी जाती है। एक रिपोर्ट के अनुसार ये पाया गया है कि इंडिया में लगभग हर 20,000 लोगों में करीब 12,500 लोगों को सर्जरी के लिए एडवाइस किया जाता है। इन एडवाइस सर्जरीज में करीब 44% सर्जरीज अनवांटेड होती है या ये टाली जा सकती है। करीब 55% कार्डियक सर्जरीज ऐसी की जाती है जिनकी जरूरत नहीं होती। 48% नी रिप्लेसमेंट भी केवल डरा कर करवा दिए जाते हैं। 48% हिस्टेरेक्टमी को भी केवल जेब भरने के लिए करवाया जाता है। इवन कैंसर जैसी परेशानियों में भी करीब 47% अनवांटेड कैंसर सर्जरीज करवाई जाती है। साथ ही 45% इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट को भी केवल पैसा कमाने के मकसद से करवा दिया जाता है। ऐसी अनवांटेड सर्जरीज न केवल पेशेंट और उनकी फैमिली को फाइनेंशियली तोड़ती है बल्कि उन्हें मेंटली भी तोड़ देती है। कुछ इंसिडेंट्स ऐसे भी देखने को मिलते हैं जिनमें कुछ doctors और हॉस्पिटल्स की अनएथिकल एक्टिविटीज के चलते मरीजों ने सिर्फ पैसा नहीं खोया बल्कि अपनी जान तक गंवा दी। पास्ट में कितनी ही रिपोर्ट्स के जरिए ऐसे केसेस सामने आए हैं जो दिल दहला देने वाले हैं। कुछ रिपोर्ट्स में यह भी पाया गया है कि doctors और हॉस्पिटल स्टाफ की लापरवाही की वजह से पेशेंट की मौत हो गई, तो वही कुछ केसेस में यहां तक दावा किया गया है कि doctors ने मरे हुए पेशेंट्स को भी कई दिनों तक वेंटिलेटर पर रखा ताकि ट्रीटमेंट के नाम पर पेशेंट का बिल बढ़ता रहे और हॉस्पिटल और उनकी कमाई हो सके। ये सभी खबरें लोगों में खौफ पैदा करने वाली है जो सेवियर माने जाने वाले doctors एंड हॉस्पिटल्स की क्रेडिबिलिटी पर सवाल खड़ा करती है। एक तरफ प्राइवेट हॉस्पिटल्स के बिल्स और काले धंधों के बारे में सुनकर लोगों के होश उड़े रहते हैं, तो वहीं दूसरी ओर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स का हाल भी कुछ अच्छा नहीं है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल में तो कोई मजबूरी में ही जाता है। पब्लिक का इन हॉस्पिटल्स पर ट्रस्ट ना कर पाने के कई कारण है। सबसे पहले तो पेशेंट्स के हिसाब से government hospitals and government doctors की संख्या काफी कम है। हर 10,000 लोगों के लिए केवल एक गवर्नमेंट डॉक्टर अवेलेबल है और वही हर 2,000 लोगों के लिए सिर्फ एक हॉस्पिटल बेड, जिस कारण पहले से ही बीमार और परेशान मरीजों को गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की लंबी कतारों में लगना पड़ता है। कम पैसों में इलाज करवाने की उम्मीद में मजबूर लोग हर प्रॉब्लम झेलने के लिए तैयार हो जाते हैं। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की समस्या बस यही तक नहीं है। इन हॉस्पिटल्स को लेकर मेजर कंसर्न ये भी है कि यहाँ ना तो हाइजीन का कोई खास ध्यान रखा जाता है और ना ही इन पब्लिक हॉस्पिटल्स में बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर और अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज होती है। इसके अलावा medicine and advance medical equipment की भी शॉर्टेज रहती है, जिस कारण ट्रीटमेंट सही से नहीं हो पाते और मजबूरन पब्लिक को महंगे प्राइवेट हॉस्पिटल्स का रुख करना पड़ता है। इस दौरान सबसे ज्यादा परेशानी रूरल एरियाज में होती है, क्योंकि वहां अच्छे doctors की भारी कमी है, जिसका एक कारण यह है कि अच्छे doctors हाई पेइंग जॉब्स के लिए शहर के प्राइवेट हॉस्पिटल्स में काम करना पसंद करते हैं। उनका इस तरह पैसे को प्रायोरिटी देना एक तरह से गलत भी नहीं है, क्योंकि देखा जाए तो उनकी मेडिकल एजुकेशन में काफी पैसा खर्च हुआ होता है और कोई अगर लाखों करोड़ों खर्च करके MBBS करता है तो उसका एम भी अच्छे से अच्छे हॉस्पिटल में काम करके ज्यादा पैसे कमाने का ही होगा। कोई भी इतना खर्चा करके चैरिटी करने के लिए रूरल एरियाज में नहीं जाएगा। इस कारण अच्छी कमाई के लिए प्रोफेशनल doctors सिटी हॉस्पिटल्स को ही प्रेफर करते हैं। रूरल एरियाज के doctors वेल ट्रेंड नहीं होते हैं और ना ही उनके पास कोई प्रॉपर मेडिकल डिग्री होती है, जिस कारण पेशेंट्स की जिंदगी ऐसे अनट्रेन्ड एंड अनएक्सपीरियंस्ड doctors के हाथों में होती है, जिस वजह से कई बार क्रिटिकल सिचुएशंस में सही इलाज न मिल पाने से पेशेंट्स की मौत तक हो जाती है। इसके अलावा रूरल एरियाज में हॉस्पिटल्स का आंकड़ा भी हैरान करने वाला है। रूरल एरियाज में देश की 75% आबादी होने के बावजूद भी यहाँ केवल 30% हॉस्पिटल्स अवेलेबल है। नंबर्स के इस डिफरेंस से तो ये साफ है कि health care के मामले में गांव और कस्बों की हालत सबसे ज्यादा खस्ता है। इस खराब healthcare system को और खराब करने का काम MCI कर रही थी, MCI यानी medical council of India Bharat की टॉप मेडिकल बॉडी हुआ करती थी, जिसका काम मेडिकल एजुकेशन के स्टैंडर्ड्स और मेडिकल प्रोफेशनल के एथिक्स की देखरेख करना था। पर MCI अपनी ड्यूटीज को सही से पूरा करने में पूरी तरह नाकाम थी। MCI में भी करप्शन ने अपनी गहरी जड़ें जमा ली थी और इस बात का खुलासा तब हुआ जब 2016 में पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने एक रिपोर्ट जारी की, जिसमें बताया गया था कि MCI का पूरा फोकस सिर्फ मेडिकल कॉलेजेस को लाइसेंसिंग ग्रांट करने पर ही है और MCI अपने पूरे इंपॉर्टेंट रोल यानी मेडिकल एथिक्स को पूरी तरह से नजरअंदाज कर रही है। इसलिए कमेटी ने गवर्नमेंट को स्ट्रांगली रिकमेंड किया कि MCI के मेडिकल एजुकेशन और मेडिकल प्रैक्टिस के एरियाज को सेपरेट करना चाहिए, ताकि मेडिकल एजुकेशन के साथ साथ मेडिकल प्रोफेशनल्स के एथिकल कंडक्ट पर भी ध्यान दिया जा सके। कमेटी के सुझाव पर गवर्नमेंट ने स्ट्रॉन्ग एक्शन लेते हुए करप्टेड MCI को डिसॉल्व कर 25 सितंबर 2020 को गवर्नमेंट ने मेडिकल एजुकेशन एंड प्रैक्टिसेस को ओवरलुक करने का जिम्मा नेशनल मेडिकल कमीशन को सौंप दिया, जिससे मेडिकल एथिक्स को प्रोटेक्ट किया जा सके। health-care system के सुधार में गवर्नमेंट का ये एक अच्छा प्रयास है, लेकिन सिर्फ इतने भर से चरमराती हुई व्यवस्था नहीं संभलेगी। गवर्नमेंट को और भी कई स्ट्रॉन्ग एंड इमीडिएट एक्शंस लेने की जरूरत है। अगर आप भी अपने हॉस्पिटल एक्सपेंसेस से बचना चाहते हैं तो पॉलिसी बाजार को एक बार जरूर विजिट करें। इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में मिल जाएगा।